हेलो स्टूडेंट्स, पिछले लेक्चर में हम करा था जैसी कि चार पद हम कर चुके हैं, आज हम उससे आगे करेंगे। तो ये पद है ये वाला, धरी तीर सब कंचू की सारी, सरवर में पैठी सब बारी, पाई नीर जानो सब बेली, हुलसई करी काम के केली। इस पद में जायसी ने जो पद्मावती की सखियाँ हैं उसके सौंदर्य की, उनके यौवन की बात की है। उनके बताया है कि किस तरीके से जो सारी सखियाँ हैं वो बिल्कुल अपने यौवन के उभार पर हैं, अपने यौवन की दहलीज पर खड़ी हैं और उसी को यहाँ पर इन्होंने बताया है। तो और वे सभी जो हैं पद्मावती और उसकी सहेलियाँ जो हैं वो मानसरोवर में स्नान के लिए जाती हैं और वहाँ पर क्रीड़ा, जल क्रीड़ा कर रही हैं। तो पहली लाइन देखिए, धा, धारी तीर सब कंचू की सारी, सरवर में पैठी सब बारी, कि सभी जो सखियाँ हैं उन्होंने अपने वस्त्र जो हैं वो किनारे पर रख दिए हैं और मानसरोवर के किनारे पर रख दिए हैं और सरवर में पैठी सब बारी, और सरोवर में सभी की सभी जो है वो उतर कर क्रीड़ाएँ करनी शुरू कर दी हैं। और पाई नीर जनो सब बेली, और जैसे कि पुष्प या जो पौधा है कोई भी वो पा, नी, पानी पाकर प्रफुल्लित हो जाता है, एक तरह से जैसे उसमें कहना चाहिए कि बहुत ज़्यादा वो ताज़ा हो जाता है, उसी प्रकार जो सभी सखियां हैं वो भी सारी पानी को पाकर, जल को पाकर और ज़्यादा फूल गई हैं। अर्थात कहने कि पाई नीर जनो सब बेली की, यहाँ पर बेल की बात की गई है कि जिस प्रकार बेलें जो हैं वो जल पाकर फूल जाती हैं, उसी प्रकार सभी बालाएं जो हैं वो सरोवर के पानी में उतरते ही बिल्कुल बेल के समान ही फूल गई हैं। फूल से ही करी काम की केली, और जल में जिस प्रकार सारी जल जल में जाकर जिस सारी सखियां जो हैं वो काम क्रीड़ाएं करनी शुरू कर दी हैं। उन्होंने बहुत सारे कार्य और बहुत सारे से जल में खेलना उन्होंने प्रारंभ कर दिया है। आगे कह रहे हैं करिल केस बिसहर बिस भरे, और सभी की सभी बालाएं जो हैं वो उनकी जो केश हैं वो खुले हुए हैं, तो सारी की सारी जो खुले हुए केश की वजह से ऐसा लग रहा है जी सरोवर में विष भरे सांप जो हैं वो उन्होंने स्त्रियों के मुख रूपी कमलों को अपनी कुंडली चक्र में जकड़ लिया हो। लहरे के ही कवल मुख धारे, कि सभी जो सखियों के जितनी भी सखियां हैं उनके मुख रूपी कमल पर जब केश रूपी सर्प पड़े हुए हैं तो ऐसे लग रहे हैं जैसे कि कमलों को विष भरे सर्पों ने अपने कुंडलियों में, कुंडली चक्र में जकड़ लिया हो और वो लहरा रहे हो। नवल बसंत सवार हरी सॉरी सवारी करी सो होई प्रगति जानहु रस भरी।
उठी उठी कोप जिस दारे दाखा, भई उनंत प्रेम के पाखा। और वे सारी जो सखियाँ हैं उस तालाब में स्नान करती ऐसी जान पड़ती है, मानो बसंत ऋतु ने उन सभी सखी रूपी कलियों को अपने हाथ से सजाया और संवारा हो। और वे सभी जो कलियाँ हैं वो रस से आप्लावित होकर प्रेम खिल उठने के लिए आतुर हो रही हैं। और प्रेम की अधिकता के कारण उन सभी के चेहरे जो हैं वो लाल हो गए हैं। देखिए ना, उठी कोप जिस दारिक दाका, भई उनंत प्रेम के पाखा की प्रेम के शाखा कि प्रेम के कारण उन सभी के जो चेहरे हैं वे बिल्कुल लाल हो रहे हैं और ऐसा लग रहा है इससे मानो अंगूर और अनार की बेलों पर नवीन नवीन लाल कोपले उत्पन्न हो गई हों। इसलिए उन उनकी जो सभी के हृदय हैं वो उनके हृदय में जो प्रेम की बेल है वो धीरे धीरे पूर्ण पल्लवित हो चुकी है। वे सभी जो हैं जो सखियाँ हैं वो सभी प्रेम के रस से पूर्ण रूप से रंग चुकी हैं। आगे उन्होंने जायसी ने सरोवर के जो प्रसन्नता है उसके बारे में बात की है और कह रही है कि प्रसन्नता का चित्रण करते हुए कवि कहता है कि स्वयं पद्मावती को अपने अंक में, अपने सरोवर में पाकर जो सरोवर है, मानसरोवर है, उसकी प्रसन्नता का पारावार नहीं है, वो फूला नहीं समा रहा है। कि सरोवर नहीं साई समा, समाई समा, संसारा, चाँद नहाई पैठ लई तारा। कि सरोवर की प्रसन्नता का कोई भी पारावार नहीं है, वो फूला नहीं समा रहा है। उसका जल जो है संसार में स्वयं चंद्रमा और तारागणों को लेकर स्नान कर रहा है, इसलिए वो बहुत ज़्यादा प्रसन्न है। यहाँ पर चंद्रमा जो है पद्मावती को कहा गया है और तारागण जो है वो सखियों को कहा गया है। इसलिए जो मानसरोवर है बहुत ज़्यादा प्रसन्न है कि चंद्रमा अपने तारागण के साथ स्वयं उसके अंक में उसके जल में स्नान कर रहा है। इसलिए जो वह तालाब जो है और वह तालाब दोनों, सॉरी, वो तालाब और तालाब का जल दोनों ही धन्य है, जहाँ पर स्वयं परमात्मा रूपी पद्मावती और की सखियाँ जो है वो स्नान कर रही हैं। आगे कह रहे हैं, घनी सो नीर ससी तरई तरई उड़ी, अब कित डीठ कमल और कोई। कि दोनों जो है कमल जो पद्मावती और उसकी सखियाँ जो हैं वो चंद्रमा सॉरी, कमल और कुमुदनी के समान है। इसीलिए अब जो तालाब में कमल और कुमुदनियों का कोई महत्व नहीं है, कोई भी महत्व नहीं है। इसीलिए क्योंकि पद्मावती और कमल के समान स्वयं उस तालाब में उपस्थित है और जो उसकी सखियाँ हैं वो कुमुदनी के समान है। इसलिए जो तालाब में कमल और कुमुदनियाँ खिलती हैं उनका अब कोई भी महत्व नहीं रह गया है। चकवई बिछुरे पुकारे कहाँ मिलो हो हो नाओ, एक चांद निसी सरग में है निस दिन दूसर जल महा। कि अब इसके बाद जायसी अंत में कहते हैं कि चंद्रमा के, चंद्रमुखी पद्मावती को देखकर चकवी जो है वो चिंता से व्याकुल हो जाती है, क्योंकि एक चंद, चाँद तो आकाश में उगता है चमकता है रात्रि में और दूसरा चंद्रमा दिन में भी तालाब में जल में उदित हो गया है। इसीलिए अब चकवी जो है वो इस लिए व्याकुल है कि उनका, उसका मिलन जो है अपने चकवे से किस प्रकार होगा। क्योंकि ये एक रूढ़ी है, काव्य रूढ़ी है कि चकवी जो है रात्रि होती है अपने प्रियतम से वियुक्त हो जाती है, उसे वियोग हो जाता है, उसका उससे अलग हो जाती है। इसीलिए जब जब दो दो चाँद चकवी देखती है एक दिन में और एक रात्रि में तो वो और भी ज़्यादा व्याकुल हो जाती है कि उसका मिलन चकवे से अपने प्रियतम से किस प्रकार होगा। अब अगला पद देखते हैं। लागी केली करे मजनीरा, हंस लजाई बैठी ओही तीरा। पद्मावती कौतुक कह राखी, तुम ससी ओ हो तराइन साखी। इस पद में पद्मावती जब अपनी सखियों सहित मानसरोवर किनारे पहुँची तो परस्पर वार्तालाप करती हुई स्नान करने के लिए सरोवर में प्रवेश करने लगी। तो उस टाइम की जो क्रीड़ा जो पद्मावती की सखियाँ कर रही हैं, उसका यहाँ पर जायसी ने वर्णन किया है। उन्होंने बोल, वो बताते हैं, जायसी कहते हैं कि समस्त सखियाँ जल में प्रवेश करते हुए आनंद विभोर होकर क्रीड़ा करने लगी। लागी केली करे मझ नीरा की नीर में यानी कि जल के मध्य में जाकर सभी की सभी जो है वो क्रीड़ाएँ करने लगी है। हंस लजाई बैठे होती और उनकी जो क्रीड़ाएँ हैं उन्हें देखकर हंस भी शर्मा कर लज्जा कर जो है वो किनारे पर बैठ जाता है। आगे कह रहे हैं, पद्मावती कौतुक कह राखी और उनकी जो सभी सखियाँ हैं बड़े कौतूहल के साथ पद्मावती को जल क्रीड़ा से रोक लिया। नेक्स्ट टाइम देखिए, पद्मावती कौतुक कह राखी, तुम ससी हो तराइन साखी। कि सभी जो सखियाँ हैं उन्होंने पद्मावती को जल में आने से रोक लिया और कहने लगी और कहा कि तुम खेल का निरीक्षण करने वाली बन जाओ ताकि कोई भी जो है वो खेल में बेईमानी ना करे। बाद मेली के खेल पसारा हार दही जो खेलत हारा। तो यहाँ पर जब खेल जो है वो प्रारंभ हो गया और ये भी बता दिया गया कि जो हार जाएगी उसे अपना हार जो है वो जीतने वाले को देना होगा। तो सावरी सावरी गोरही गोरही आपनी आपनी लीनु सो जोड़ी। तो सभी ने अपनी अपनी जोड़ी बना ली। सावरी जो सखी थी उसने सावरी के साथ जोड़ी बनाई और जो गोरी थी उसने गोरी के साथ अपनी जोड़ी बनाकर खेलना प्रारंभ कर दिया। बूझे खेल खेले एक साथ हार न होई पर आए हाथ। तो सखियाँ परस्पर समझा कर कहने लगी, प्रत्येक को एक दूसरे के साथ संभल कर खेल खेलना चाहिए, जिससे किसी के गले का हार दूसरे के गले हाथ में न पड़ जाए। सभी आपस में कह रही थी कि खूब, आज खूब स्वेच्छा से खेल खेलो और फिर खेल खेलने को कहाँ मिलेंगे। तो आजहू खेल बहुरी कित होई, खेल गए कित खेले होई, कि जो खेल है आज ही खेल लो, फिर पता नहीं कब ये खेल खेल पाएँगे कि नहीं। धानी सो खेल खेल में सह पेमा, रउतऊ ओ कौशल खेमा। तो आगे कह रहे हैं कि वास्तव में वह खेल धन्य है जो प्रेम के साथ खेला जाए।
धानी सो खेल खेल सह प्रेमा। धानी मतलब धन्य, कि वह खेल धन्य है जो प्रेम के साथ खेला जाए। स्वामित्व और कुशल प्रेम, कुशल कुशल प्रेम साथ साथ नहीं चलते। यानी कि जो भी अगर आप कुशलता से खेल रहे हैं और प्रेम, स्वामी अभिमान के साथ खेल रहे हैं तो दोनों चीज़ें साथ साथ नहीं चलती। यानी कि अभिमान पूर्वक और बिल्कुल अहंकार के साथ जो खेल खेला जाता है वो कल्याणकारी नहीं होता है। सच्चे खेल में प्रेम और सहयोग का होना आवश्यक है। अंत में जायसी कह रहे हैं कि मोहम्मद बाजी प्रेम के ज्यो भावे त्यो खेल, तिल फुलही के संग ज्यो होई फुलायत तेल। तो अंत में जायसी कहते हैं कि प्रेम की ही बाजी इतनी सुंदर और महान होती है कि उसे जिस प्रकार चाहे खेल लो, उसका फिर भी उसका परिणाम कल्याणकारी और सुंदर ही होता है। तिल को जिस प्रकार भी रखने से उसके सुगंधित ग्रहण, उसका जो सुगंध है वो ग्रहण कर सुगंधित तेल रूप का रूप ही धारण करता है। उसी प्रकार प्रेम और सहयोग से जीवन का अद्भुत रूप हो जाता है। अर्थात प्रेम और सहयोग से जीवन में मधुरता और स्निग्धता आ जाती है। तो यहाँ पर जायसी ने तिल की बात की है कि तिल को चाहे जिस प्रकार भी रखो उसमें से सुगंधित तेल ही निकलता है। उसी प्रकार प्रेम ही एक ऐसी बाजी है, चाहे उसे जिस प्रकार भी खेलो उसमें मधु, उससे जीवन में मधुरता और स्निग्धता ही आती है। तो आज के लिए इतना ही। आगे का जो पद है वो हम अगले लेक्चर में करेंगे। Thank you.